बात करेंगे एक ऐसे महमान से जिन्होंने की उपचुनाव जीता है मैं बात कर रहा हूँ हिमाचल परदेश की हिमाचल परदेश में तीन सीटों के लिए बाइलक्षन हुए जिसमें दो कॉंग्रेस ने जीती और एक बीजेपी ने जीता है और इसके साथ ही जो हिमाचल बिधानसभा है वहाँ पर हिमाचल में और हमारे साथ आपको महमान से मिलवाता हूँ कमलेश ठाकुर जी है जो की बिधानसभा का चुनाव जीता है 9000 वोटों से देहरा से चुनाव जीता है और आपको बता दूँ कि यह मुखमंती जी की पत्नी है लेकिन पिछले 20 सालों स कॉंग्रेस से जुड़ी रही है मैडम आपका बहुत-बहुत स्वागत है एड़ी टीवीं से जुड़ने के लिए पहले आप अपने जीत के बारे में बताएं कैसे जीती 9000 वोटों से जीत बहुत बढ़ी जीत होती है हिमाचल के लियात से देखिए जीत मेरी जीत नहीं है एक्चली यह जीत यहां की जनतागी है यह यहां पर मेरे मायका है और मेरे यसारे भाई भेहन इश्तिदारी और सारे मेरे जो साक्सवंदी और भाई भेहन थे इन्होंने सबंआ है एक उप जुटोकर महिनत की और सब्सेवारे हिबन अमण मन बनाया था कि है जो 25 साल से यह हैं मताब आप हैं Congress में ऐसा नहीं है कि आप चीफ मिनिस्टर की वाइफ हैं आप हैं Congress की सदस जी हमें 27 से फिर भीश्य सीचिकी मेंबर थी पिछले भी साह से और अभी तो मैं एज़ये मलके समाय से बरात मालगी जैसे चीफ मिनिस्टर के साहथ साहथ मैं घर का आप मुकमंती जी का छेत्र है वो समालती थी नादाउन अभी तक उसकी देखवाल करती थी तो अब अब उसका एक्सपेडियंस है आपको इसका मतब राजनीती में कानुवव है आपको देखी राजनीती नहीं करती थी मैं जैसे साथ के सेंस में जैसे लोगों से मिलना और लोगों के काम पकड़ने या लोगों की कोई चुटे मुटी समस्या होती थी उनके लिए मैं समधान करने के लिए तत्वर रहती थी विश्वार की जो सीट थी वह अतनी आसान नहीं थी क्योंकि हमीरपूर लोगसभा में आता है और सीट कैसे आपने जीती इसके बारे में बताए क्योंकि सांसाद वहां के बीजेपी के हैं देखिए जैसे कि हमारी डेट सांसे बंद्रा महिने से यहां पर हिमाचल में पावर्स की सिरकार पावर्स पार्टी की सिरकार है तो लोगों को पता था कि लोगों को जैसे जैसे हमा और लोगों का विश्वास मनकी बीजे पीसे उठता जा रहा है और लोगों ने सोच लिया था कि हमारा जो यहां 15 साथ से हम पिछे पिछड़ रहे हैं तो हमारे को सरकार के साथ ही चरणा पड़ेगा और कॉंग्रस की नितियों से प्रभावत से उकर लोगों ने मुझे साहथ दिया और मुझे यहां से चुनन जब सुक्षु साब राजनीती में थे ही पती तो राजनीती में है तो आप पत्री को आने की क्या ज़ुरत परी है और साइध एक साथ अभीदान सभा में बैटेंगे. तेखिये राजनीती में ना मेरा इंटरस्ट था, ना में ना कि मैंने ये रखा था कि मुझे टिकेट मिले. और जब हाइगमान ने और यहां सर्वे के हिसाफ से यहां मेरा माइक का है, कर weet कि यहां कि आदेश डिया कि आप Ne lenet पार्टी के लिए उन्मी वरी कि पार्टी के यह कुछ भी करने के लिए ठै पार्टी के इस पर आपने हां कर दिया लेकिन आपके दिमाग में कभी आया नहीं कहीं उच नीच हो गई यदि यह सीट नहीं बचा पाए तो फिर कितनी मुखमंत्री जी की तो बहुत दिक्कत हो जाती नहीं जी मुझे बश्वास था जैसे मैं दो तीन दिन से लोगों से में लोगी बात हो रही थी यहां पर तो सारी यह वोड़े थे कि नहीं हम इस वार बीजेपी कॉंग्रेस नहीं देखी उन्होंने मुझे एक बेटी के रूम में अपनाया और बिकास के नाम पे नहीं बोड प्रवाटी से गए थे आपको लगता है कि जनता ने अपना वडिक दे दिया है इस उपचुनाओं में इस उपचुनाओं में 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 की सामने आ गया बिल्कुर सपष्ट हो गया कि लोगों का जो जुकाब है कॉंगर्स पार्टी की तरफार कॉंगर्स स्रकार्ट के उसके प्रति लोगों का लोग उनसे प्रभावित हो रहे हैं और लोग चाथते हैं कि हमारा विकास हो इस इस में के तरह हम देखते कि कॉंगर्स पार्टी को लोग अपना रहे हैं मैटम जब इतना कुछ जो तीन में से दो सीटें आप जीत के लेकिन लोग सभा में क्या हो आता चारो सीटें हार गई देखिए उसके बारे मैं अभी बीस दिन पहले में राजनीती में नी थी अब मैं थोड़ा सा कदम रखा तो मैं अब इस पे जादा नहीं समस्ट करना चाहती है ना मिजी इतना उसके बारे में मान नहीं तो आपकी सबसे पहली प्राइटी क्या ह और हर क्षेतर में पिशुड़ चुपे तो मैं जैसे-जैसे मेरे सामने चनौतियां आ रही हैं तो मैं उनके समधान के लिए आगे बात रखोंगी विद्धार सब्सक्राइगा और यदि कभी भी मुखमंत्री जी पे कुछ राजनीतिक रूप से आएगा तो आप बचाओ क अब लिए पीशे खड़ी रहेंगे तो कमलेश जी आपको लोगों को बता दूँ कि कमलेश जी एमें हैं पॉलिटिकल साइंस से और चंडीघड से इनोंने कि आपका बहुत-बहुत शुक्रिया वेड़ं वक्त निकाल करके हमसे बातचीत करने के बहुत-बहुत सुक्रिया झाल झाल